रमज़ान के हवाले से नई रेसिपीज़ लेकर आई हूँ। So hello friends, welcome back to our YouTube channel. आज जो रेसिपी मैं लेके आई हूँ वो है बहुत ही मज़ेदार spring rolls की रेसिपी। दो तरह से बनाएंगे, चीज़ भी डालेंगे और विदाउट चीज़ भी। तो आपने इस वीडियो के एंड तक ज़रूर देखना है। Don't forget to like, share and subscribe. सबसे पहले जी बैटर बना लेते हैं और उसके लिए मैंने मक्खन का यूज़ किया। आप चाहें तो ऑयल या घी वगैरह भी यूज़ कर सकते हैं। वन टीस्पून लहसुन का मैंने इसमें पेस्ट ऐड कर दिया। उसके बाद श्रेडेड चिकन ऐड कर दिया। श्रेडेड चिकन ऐड करके इसे लहसुन के पेस्ट के साथ इसकी हल्की सी बुनाई कर लूँगी और इसके साथ ही मैं इसमें स्पाइसेस ऐड कर दूँगी। तकरीबन वन टीस्पून काली मिर्च पाउडर और नमक हस्ब ज़रूरत ऐड कर देंगे। और इसके बाद इसमें chilli sauce one tablespoon chilli sauce add कर दूंगी, one tablespoon soya sauce add कर दूंगी और विनेगर वन टेबलस्पून ऐड करके इसे चिकन के साथ अच्छे तरीके से स्पाइसेस को मिक्स कर दूंगी। अब मैं चिकन में वेजिटेबल्स ऐड कर दूंगी। सबसे पहले मैं गाजर ऐड कर दूंगी। स्लाइस मैंने गाजरें की हुई हैं बारीक बारीक। उसके साथ ही स्लाइस शिमला मिर्च ऐड कर दूंगी और बारीक कटी हुई बंद गोभी भी ऐड कर देंगे। तमाम वेजिटेबल्स ऐड करके इन्हें चिकन के साथ अच्छे तरीके से थोड़ी देर के लिए मिक्स करके पका लेंगे। ज़्यादा नहीं पकाएंगे वेजिटेबल्स को, बस थोड़ा सा इनका कलर चेंज करेंगे। spring roll का बैटर तैयार है। अब लास्ट में इसमें मैं ऑनियंस डाल दूंगी। ग्रीन वाले जो हरी प्याज होती है ना, वो मैं काट के इसमें ऐड कर दूंगी। अब मैंने चूल्हा बंद कर दिया, बस थोड़ा सा इसको मिक्स कर लेंगे अच्छे तरीके से। और अब spring roll का बैटर बिल्कुल तैयार है। वो अब तैयारी करते हैं फिलिंग की। सबसे पहले मैदे का थोड़ा सा बैटर बना लेंगे। एक से दो चम्मच मैदा लिया है, उसको मैं थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल के उसका पतला सा पेस्ट बना लेंगे। इस पेस्ट को रोल बनाने के लिए यूज़ करेंगे। अब मैंने ये रोल पट्टी लिया है। डिफरेंट रोल पट्टी मिलती है, डिफरेंट साइजेस की होती है। तो मेरी जो रोल पट्टी है वो थोड़ी छोटी है और इसमें मैंने अब spring roll का बैटर रख दिया है। अभी जो सिंपल रोल हम बनाएंगे विदाउट चीज़, वो बस हम इसमें बैटर रखेंगे और अब हम इसका रोल बना लेंगे। और चीज़ रखना कम्प्लीटली ऑप्शनल है। ये मैंने मोज़रेला चीज़ डाली है, ढेर सारी मोज़रेला चीज़ डाल देंगे और फिर इसका चीज़ के साथ रोल बना लेंगे। इसके साथ भी spring roll बहुत मज़े के लगते हैं, बहुत डिलीशियस लगते हैं। तो ये लेकिन ये कम्प्लीटली ऑप्शनल है। अगर आपके पास अवेलेबल है और आप इसका टेस्ट चेंज करना चाहते हैं तो आप इसमें मोज़रेला चीज़ डाल सकते हैं, वरना सिंपल ही आप वेजिटेबल्स डाल के, बैटर डाल के आप इसका रोल बना लें। लास्ट पे मैदे का जो हमने पेस्ट बनाया है वो लगा कर इसको अच्छे तरीके से बंद कर लें। अब हमारे जी बहुत ही मज़ेदार से spring roll बिल्कुल तैयार हैं और अब हम इसे फ्राई कर लेते हैं।
गरम ऑयल कर लें और उसमें मैंने रोल डाल दिए हैं। अब चूल्हे को थोड़ा सा मीडियम कर दें ताकि जिन रोल में चीज़ है वो अच्छे तरीके से मेल्ट हो जाए। प्यारा सा गोल्डन ब्राउन कलर होने के बाद अब रोल को आप बाहर निकाल लें और इसको टिश्यू पर रख के ऑयल ऑब्जॉर्ब होने के बाद आप इसे सर्व करें। मज़ेदार से हमारे स्प्रिंग रोल और चीज़ स्प्रिंग रोल तैयार हैं, तो आप इन्हें ज़रूर ट्राई करेंगे। ये बहुत ही मज़ेदार बनते हैं। मुझे तो चीज़ के साथ बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं और विदाउट चीज़ भी इनका टेस्ट बहुत मज़े का होता है। आपको जी चीज़ी स्प्रिंग रोल दिखा रहे हैं और अब विदाउट चीज़ के हैं वेजिटेबल स्प्रिंग रोल, वो खोल के दिखाते हैं। दोनों ही रोल बहुत ही मज़े के लगते हैं। आप इन्हें ज़रूर ट्राई करिएगा और रमज़ान में बनाइएगा और अपने प्यारों को खिलाइएगा।
अब मैं जो नेक्स्ट रेसिपी शेयर कर रही हूँ उसका नाम है चिकन चीज़ फिंगर। चिकन कीमा से बनने वाली ये रेसिपी बहुत ही मज़ेदार और चीज़ी टेस्ट है इसका भी। तो स्टार्ट करते हैं चीज़ी चिकन फिंगर की रेसिपी। सबसे पहले चिकन का कीमा ले लेंगे। तकरीबन एक पाव मेरे पास चिकन का कीमा है। उसमें मैंने कुटी लाल मिर्च वन टीस्पून, पेपरिका पाउडर हाफ़ टी स्पून, नमक हस्ब ज़रूरत ऐड कर दिया है। साथ में मैं इसमें वन टीस्पून सिरका और वन टीस्पून सोया सॉस ऐड कर दूंगी। इसके साथ मैं इसमें लहसुन का पेस्ट ऐड कर दूंगी और दो से तीन मेरे पास बड़ी कटी हरी मिर्चें हैं वो ऐड कर दूंगी। मोज़रेला चीज़ है और चेडर चीज़ है। तकरीबन हाफ़ कप मोज़रेला और चेडर चीज़ मिक्स करके भी आप ऐड कर सकते हैं। ये सब इंग्रेडिएंट ऐड करने के बाद अब मैं इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लूँगी। स्पाइसेस कीमे में अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। अब मैं इस स्टेज पर इसमें ब्रेड क्रम्स ऐड कर रही हूँ, इसलिए कि चिकन में जो कोई थोड़ा बहुत पानी है और मॉइस्चर है वो ब्रेड क्रम्स में एब्जॉर्ब हो जाए और हमारे चीज़ी चिकन फिंगर्स बहुत ही मज़ेदार से बने, उनकी शेप भी बहुत अच्छी आए। इसे तकरीबन पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट दूंगी। पंद्रह मिनट गुजर चुके हैं और अब हाथ पे आप अच्छे तरीके से ऑयल लगा लें, ग्रीस कर लें हाथों को और उसके बाद अब थो, थोड़ा सा बैटर ले लें और उसे हाथ पे रख लें। लंबे लंबे आपने इनको फिंगर्स की तरह बना लेना है। बस इस तरह से आपने प्रेस कर कर के इसको फिंगर की तरह लंबा कर लेना है। तो इस तरह से हम चिकन चीज़ फिंगर्स बनाएंगे और बाकी सारे चिकन चीज़ फिंगर्स भी हम बना के रख लेंगे। अब बारी है फ्राई करने की। फ्राई करने के लिए हम इस पर तीन तरह की कोटिंग करेंगे। सबसे पहले हम इस पर मैदे की कोटिंग करेंगे, फिर अंडे में डिप करेंगे और उसके ऊपर लास्ट लेयर होगी ब्रेड क्रम्स की। तो अब एक उठा लेंगे और एक को सबसे पहले हम मैदे में डिप कर लेंगे। अच्छे तरीके से मैदे में डिप करने के बाद फिर हम इसे अंडे में डाल देंगे। फिर अंडे में अच्छे तरीके से कोटिंग करने के बाद अब हम इस पर ब्रास पे ब्रेड क्रम्स लगा देंगे। अब चिकन चीज़ फिंगर जी बिल्कुल तैयार है हमारे। इसी तरह से बाकी सब पे भी हमने कोटिंग कर लेनी है। सब पे कोटिंग हो चुकी है। अब टाइम है फ्राई करने का।
गरम ऑयल कर लिया है और अब मैंने इसमें चिकन चीज़ फिंगर्स डाल दिए हैं। वन बाय वन सारे चिकन cheese fingers मैं डाल दूँगी और मीडियम आंच पे हमने इन्हें फ्राई कर लेना है ताकि जो हमारी चीज़ है वो भी अंदर से मेल्ट हो जाए और ऊपर से भी ये क्रिस्पी रहें, सोगी ना हो। तो ये आप देख सकते हैं जी, एक दो मिनट मैंने मीडियम आंच पे पकाया और फिर मैंने इसके बाद चूल्हा जो है तेज़ कर दिया है। तो अभी साइड से आपको थोड़ी थोड़ी सी चीज़ भी मेल्ट हुई हुई नज़र आ रही होगी। गोल्डन ब्राउन होने के बाद मैं इसे अब निकाल लूँगी, टिश्यू पर रख के ऑयल को अब्जॉर्ब कर लेंगे और उसके बाद मैं इसे डिश आउट कर दूँगी। ये देखें बहुत ही मज़ेदार से चिकन चीज़ी फिंगर्स हमारी बिल्कुल तैयार हैं। तो आपने इसे ज़रूर ट्राई करना है। आज के लिए इतना ही। होपफुली आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। सो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें।